अब बच्चों सेकंड हम लोग देख रहे हैं सिंपल परमानेंट टिश्यू का पार्ट। उस सेकंड पार्ट का नाम है कोलेनकाइमा। क्या नाम है इसका? कोलेनकाइमा। अब देखो यहाँ पे स्पेलिंग को ध्यान से देखो, हमने लिखा है कोलेनकाइमा और इसके पहले हमने पेरेनकाइमा में डिवीजन बताया, तो क्या बताया, उसका नाम बताया था क्लोरेनकाइमा। तो इन दोनों शब्दों में बहुत थोड़ा सा अंतर है, तो तुमको बिल्कुल क्लियर कट कॉन्सेप्ट होना चाहिए। जब हम लोग क्लोरेनकाइमा की बात कर रहे हैं तो वो पेरेनकाइमा है जिसमें क्लोरोफिल पाया जा रहा है, लेकिन ज्यों ही हम कोलेनकाइमा का है ये बिल्कुल अलग सेल हो गया। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं कोलेनकाइमा कैसा सेल है। ये भी सिंपल परमानेंट टिश्यू का एक पार्ट है। सिंपल परमानेंट टिश्यू के बारे में हम लोग क्या बताएं, सिंपल परमानेंट टिश्यू के सारे सेल एक से होंगे जो पावर ऑफ डिवीजन को लॉस कर चुके हैं, लेकिन कोलेनकाइमा भी पेरेनकाइमा की तरह लिविंग सेल है। तो देखो पेरेनकाइमा से कंपेयर भी हम लोग करते चल रहे हैं और जो क्वेश्चंस मेडिकल में आ सकता है उनको भी डिस्कस कर रहे हैं। पेरेनकाइमा की तरह कोलेनकाइमा के सेल्स भी कैसे होंगे? लिविंग होंगे। फिर इसको दोबारा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं, लिविंग क्यों होंगे? क्योंकि ये अपने प्रोटोप्लाज्म को लॉस नहीं किया होगा। तो जब प्रोटोप्लाज्म का लॉस नहीं होगा तो और प्रोटोप्लाज्म को हम लोग क्या कहते हैं? प्रोटोप्लाज्म को हम लोग कहते हैं मेन वर्किंग। हम लोग कह सकते हैं कि प्रोटोप्लाज्म फिजिकली वो यही वो पोर्शन है जो चीजों को लाइव रख रहा है, तो ये लिविंग है because of it contain protoplast. दूसरा, इसका नेचर कैसा है? दो टर्म लिखे हैं, इलास्टिक और दूसरा मैकेनिकल। अब जरा सा समझो बात को, जब हवा तेज चल रही होती है तो देखना स्टेम ऐसे बेंड कर गया, मार्क किए हो गए, ये टूटा नहीं। क्यों नहीं टूटा? क्योंकि इसमें इलास्टिसिटी थी। एक बिल्कुल स्टिफ चीज को तुम मोड़ने का प्रयास करो, अगर इसमें इलास्टिसिटी नहीं होगी तो क्या होगा? ये टूट जाएगा। जरा तुम अपनी पेंसिल निकालो और पेंसिल को टर्न करके देखो, नीचे से होल्ड कर लो, क्या ये मुड़ रहा है? नहीं। इसका मतलब वो क्या है? वो स्टिफ है। अगर उसको मोड़ने का प्रयास करेंगे तो क्या होगा? वो टूट जाएगा। इसका मतलब पेंसिल में इलास्टिसिटी नहीं है। तो किस कारण से स्टेम इलास्टिक है, इसी को हम लोग यहाँ पे समझा रहे हैं। चूंकि अब इस डायग्राम को देखो, इसमें कॉर्नर्स ठीक है, ये कोलेनकाइमा बनाए हैं। कोलेनकाइमा की प्रॉपर्टी है कि इसके कॉर्नर्स थिक हो जाते हैं। यहां भी हम लोग थिकनिंग दिखा रहे हैं। कॉर्नर्स थिक होने से क्या फायदा होता है ये देखो।
एक किसी भी चीज के कॉर्नर के बारे में सोचो, ये ठीक है, तो हम लोग सबसे अच्छा सोचते हैं एक मकान के बारे में। एक मकान के कॉर्नर में क्या लगा हुआ है? पिलर लगा हुआ है। एक नॉर्मल मकान की कल्पना करो और एक पिलर वाले मकान की कल्पना करो, कौन सा मकान ज्यादा मजबूत होगा? तुम्हारा आंसर ऑब्वियसली क्या होगा? वो पिलर वाला मकान सर। तो पिलर वाले मकान में कौन सा पोर्शन ठीक था? तो तुम्हारा आंसर क्या था? कॉर्नर्स में पिलर था, कॉर्नर्स are thick. तो जब हम लोग कोलेनकाइमा की बात करें तो तुम्हारे दिमाग में क्या आना चाहिए? पिलर वाले मकान, है ना। आजकल सारे मकान पिलर पे ही बनते हैं। तो पिलर वाले मकान से हम लोग कंपेयर कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि पिलर में जो मकान बनता है उसके कॉर्नर में पिलर पड़ा रहता है, मतलब ये थिक ब्रिक स्ट्रक्चर या सीमेंटेड स्ट्रक्चर होता है। ठीक उसी तरह से यहां भी हम लोग दिखा रहे हैं ये कैसा स्ट्रक्चर है, तो कॉर्नर्स are thick. तो इसको हम लोग टिक कर रहे हैं, कौन सा पोर्शन थिक है? कॉर्नर्स थिक है। एक बार मेडिकल में यह भी क्वेश्चन आया कि थिकनिंग किन किन चीजों के डिपोजिशन से है। हमने क्या किया, थिकनिंग को समझाने के लिए इसको अलग अलग कलर से भर दिया। अब हम लोग कहते हैं एक कलर मान लो सेलुलोज का मटेरियल है, दूसरा हेमी सेलुलोज है और तीसरा पेक्टिन, या हम लोग एक और टर्म लिखेंगे प्रोपेक्टिन है। क्या क्या हम लोग टर्म लिखे? बेसिकली ये तीनों एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है। बेसिकली क्या है, हमने कहा कि कॉर्नर्स ठीक है, क्यों ठीक है? क्वेश्चन ये आएगा कि कॉर्नर्स क्यों ठीक है, क्वेश्चन ये नहीं आएगा कि कॉर्नर्स ठीक है। तो तुम्हारा आंसर क्या होगा? कॉर्नर्स इसलिए ठीक है क्योंकि कॉर्नर्स पे सेलुलोज के अलावे नॉर्मल एक वॉल में क्या मिलता है हमको पता है, सेलुलोज मिलता है। हम लोग कहेंगे नॉर्मली सेलुलोज के अलावे और क्या मिल रहा है? हेमी सेलुलोज मिल रहा है, और क्या मिल रहा है? पेक्टिन या प्रोपेक्टिन मिल रहा है, जो बेसिकली क्या है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है। तो कॉर्नर्स बिकम थिक। अब जरा सा देखो जरा सा, यहां पे इसका डायमीटर ले लो और यहां पे इसका डायमीटर ले लो, डायमीटर में डिफरेंस दिखाई देगा या नहीं देगा? बिल्कुल दिखाई देगा। हम लोग इसके पहले पेरेन्काइमा को कंपेयर किए थे, यहां पे पेरेन्काइमा बनाए थे और क्या बोले थे, इसको मम्मी की चूड़ियों से कंपेयर करने बोले थे और क्या कहे थे, ये अभी जितना थिक यहां पे है उतना ही थिक यहां पे है। अब तुम लोग में से कोई सोच रहे होगे कि सर वाइफ की चूड़ियों के बारे में क्यों नहीं बोल रहे हैं, क्योंकि अभी तुम बच्चे हो, जब तुम्हारी शादी होगी तभी हम लोग बताएंगे कि वाइफ की चूड़ियों से कंपेयर करो, तब तक तुम डॉक्टर बन चुके होगे। तो हमने क्या कहा, ये मम्मी की चूड़ियों से कंपेयर करो तो देखो कैसा दिख रहा है, आइसोडायमेट्रिकल दिख रहा है। कैसा दिख रहा है? आइसोडायमेट्रिकल दिख रहा है। कौन? तो आंसर क्या है तुम्हारा? पेरेन्काइमा। लेकिन जब कोलेनकाइमा की बात करने लगे तो डिफरेंस दिखने लगा। क्या दिखने लगा जरा देखो ध्यान से डायग्राम पे और बताओ। पहला डिफरेंस दिखा, कॉमनली ये भी पेरेन्काइमा की तरह ओवल या स्फेरिकल या पॉलीगोनल है, लेकिन पेरेन्काइमा से डिफर करना है। कॉर्नर्स बिकम थिक, कॉर्नर्स में क्या मिल रहा है? थिकनिंग मिल रहा है। किन किन चीजों का? तो हम लोग क्या क्या आंसर किए, ये कॉम्पोजिशन पूछा हुआ है बेटा एग्जाम में। क्या क्या आंसर हुआ? सेलुलोज, दूसरा क्या हुआ? हेमी सेलुलोज, और तीसरा क्या हुआ? प्रोपेक्टिन और पेक्टिन मटेरियल। ये तीनों मटेरियल जो थे, ये तीनों मटेरियल के डिपोजिशन से कॉर्नर्स बिकम थिक, और चूंकि कॉर्नर्स बिकम थिक इसीलिए ये इलास्टिसिटी को मेंटेन कर पा रहा है। यहाँ पे मजबूती से इसको बांध दिया गया, ऊपर में छोड़ दिए तो ये बेंट हो सकता है, लेकिन अगर पूरे को बांध देते तो ये बेंट नहीं होता, बल्कि क्या हो जाता? टूट जाता। इसीलिए चूंकि ये कॉर्नर्स पे थिक है, इसीलिए ये इलास्टिसिटी को शो कर पा रहा है। तो this is the reason that they are showing elasticity. फिर हम लोग आते हैं, तो पहला हम लोग देखें they are elastic, और चूंकि ये सपोर्ट करने का काम करता है इसीलिए टर्म यूज करते हैं mechanical. Whenever we are talking this term mechanical, it is meaning by mechanical means giving support. Mechanical means giving support. चूंकि ये सपोर्ट करने का काम करता है इसीलिए the term is mechanical. And elastic because it can take the stress of the air, हवा के स्ट्रेस को ये बियर कर पाएगा, इसमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होगा, मुड़ेगा लेकिन टूटेगा नहीं। शेप हमको मालूम हो गया, ओवल, स्फेरिकल और पॉलीगोनल। लेकिन जब थिकनेस की बात करेंगे तो तुम्हारा आंसर अब चेंज करेगा। जब हम लोग पेरेन्काइमा की बात कर रहे थे तो कहे थे they are isodiametrical, लेकिन अब क्या बोलेंगे? अनइवन थिकनेस। यहां पे जितना थिक है यहां पे उतना थिक नहीं है। तो टर्म क्या हो गया? टर्म हो गया अनइवन थिकनेस। अनइवन टर्म को हम लोग घेर दिए और टर्म क्या यूज किए हम लोग? Uneven thickness. तो हम लोग ये क्वेश्चन आया हुआ मेडिकल में, uneven thickness is the diagnostic feature. Diagnostic feature है, टर्म है। इसका मतलब है इस अकेले एक कैरेक्टर को देख के हम बता देंगे कि ये कोलेनकाइमा है या पेरेन्काइमा है। हमको सेल दे दिया गया देखने के लिए, दो सेल मेरे पास है, हमने देखा एक में बिल्कुल इवन थिकनेस है और एक में जगह जगह पे कॉर्नर्स पे थिकनिंग ज्यादा है, और कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है, इतना ही काफी है। हम क्या बताएंगे? जो यूनिफॉर्म थिकनिंग वाला सेल है वो पेरेन्काइमेटस इन नेचर है, और जिसमें कॉर्नर्स थिकनेस है वो कोलेनकाइमा है। तो अनइवन थिकनेस, इसको क्या कह देंगे? Uneven thickness is the diagnostic feature of collenchyma. और कौन सा पोर्शन थिक था? Corners are thick. फिर हम लोग क्या बोले? थिकनिंग किसके चलते? हर प्रश्न के बाद, हर स्टेटमेंट के बाद सोचो थिक, तो हम लोग फिर मन में सोचेंगे क्यों थिक, तो आंसर क्या होगा? Thick because of the presence of cellulose. Cellulose सभी सेल वॉल में मिलेगा। सेलुलोज के अलावे और दो कंपोनेंट मिला, क्या क्या मिला? हेमी सेलुलोज, और तीसरा क्या मिला? पेक्टिन या प्रोपेक्टिन।
अब हम लोग यहां पे रुकते हैं और एक नई बात बताते हैं। एक बार मेडिकल में क्वेश्चन आया था, what is not present. हम लोग यहां पे लिखे नेवर लिग्निन, मतलब इस थिकनेस में लिग्निन का डिपोजिशन आज तक नहीं रिपोर्ट किया गया। तो तुमको लगेगा नहीं है तो ये क्यों बता रहे हैं सर आप, अगर नहीं है तो नहीं है, बहुत सी चीजें नहीं होती हैं। लेकिन अब यहां पे ध्यान से रुकना, क्योंकि लिग्निन सेल के कई जगहों पे डिपॉजिटेड मिलेगा। जब हम लोग सेल को, टिश्यू को स्टडी कर रहे हैं Anatomy में, तो हम लोग अब देखेंगे, जब हम लोग डेड टिश्यू की बात करेंगे, अभी हम लोग इसके बाद स्केनकाइमेटस टिश्यू पे आएंगे, तो देखेंगे वहां पे लिग्निन का डिपॉजिशन है। तो कहीं पे लिग्निन का डिपॉजिशन है लेकिन यहां पे नहीं है। कहां पे नहीं है? कोलेनकाइमा में नहीं है। और कभी कभी किसी चीज का नहीं मिलना ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हो जाता है। जैसे हम लोग एक एग्जांपल तुमको बताते हैं, कभी कभी हम क्या बोल रहे हैं, मिलना is not important, नहीं मिलना बिकम मोर इंपॉर्टेंट। इस बात को ऐसे समझो, एक लड़का एक लड़की को शादी के लिए प्रपोज देता है, प्रपोज करता है कि I want to marry you. लड़की पूछती है why should I marry you. लड़की पूछती है कि मैं क्यों तुमसे शादी करूं, तुम बताओ अपने में क्या तुम्हारी खूबी है। तो लड़का कहता है I am a non smoker. क्या बोला बेटा? I am a non smoker, मैं सिगरेट नहीं पीता हूं। अब देखो यहां पे सिगरेट नहीं पीना उसका एक अच्छा कैरेक्टर हो गया। तो sometimes things are absent and it becomes a very good character. कभी कभी ऐसा ही होता है, कुछ चीजों का नहीं मिलना ये फैंटास्टिक कैरेक्टर होता है। सिगरेट पीते हो नहीं पीते हो, तो जो बच्चे सिगरेट नहीं पीते हैं, मीनिंग बाय मेरे कहने का तात्पर्य यह है नहीं पीना ही अच्छा कैरेक्टर है। तो इसका मतलब यहां पे लिग्निन का नहीं मिलना ये किसका कैरेक्टर हो गया? ये डायग्नोस्टिक कैरेक्टर हो गया कोलेनकाइमा का। तो कोलेनकाइमा के कैरेक्टर को हम लोग देखना शुरू किए। Corners are thick but never, अगर क्वेश्चन आएगा what is never present, तो बोलेंगे lignin is never present, lignin कभी नहीं मिलता। अब हम लोग आते हैं ये प्लांट के सेल में कहां पे मिल रहा है। तो जो कल हम लोग डायग्राम डिस्कस कर रहे थे ना, उसमें एपिडर्मिस के नीचे हाइपोडर्मल सेल लिखे थे। तो एपिडर्मिस के नीचे वो जो हाइपोडर्मल सेल था वहीं पे ये मिल रहा है। तो बिलो the epidermis और डायकॉट के प्लांट में ये 3 और 4 लेयर का मिल सकता है, लेकिन मोनोकॉट के प्लांट में हाइपोडर्मिस सेल नहीं मिलता है। अब फिर हम लोग इन बातों को एक्सप्लेन करेंगे। मोनोकॉट के प्लांट में, मोनोकॉट का प्लांट कौन सा होता है? मोनोकॉट का कॉमन प्लांट देखो क्या है, राइस देखे हो तुम लोग, व्हीट देखे होगे, मेज मकई का प्लांट देखे होगे, ग्रास सबको ही देखे होगे, शुगर केन का प्लांट भी देखे होगे। इन प्लांट को ऑब्जर्व करो तो राइस, व्हीट, मेज और ग्रास बहुत ही कमजोर वीक प्लांट है।
और ये कितना सपोर्ट करता है, इसमें थिकनेस कहां पे है, तो इसमें सिर्फ कॉर्नर्स में थिकनिंग है। कॉर्नर्स में थिकनेस के चलते ये बहुत ज्यादा सपोर्ट प्रोवाइड कर पाएगा। एक अपना बेचारा कमजोर आदमी, बूढ़ा आदमी है ना, अब उसको सपोर्ट की जरूरत है और उसको एक लकड़ी दे दें जो लकड़ी खुद ही हिल रही है, तो क्या वो सपोर्ट कर पाएगा? वो गिर जाएगा बेचारा? नहीं, क्योंकि वो लकड़ी खुद ही कैसी है, फ्लेक्सिबल है। ये कैसा है? तो प्लांट में मोनोकॉट प्लांट खुद वीक है, उस वीक प्लांट को सपोर्ट देना है। तो इस कमजोर, ये बहुत कमजोर सपोर्ट है क्योंकि ये फ्लेक्सिबल है, सिर्फ कॉर्नर थिकनिंग है। अभी हम लोग डिस्कस करेंगे इससे भी ज्यादा कौन सा टिश्यू सपोर्ट कर पाएगा। तो ये कमजोर कॉर्नर थिकनिंग के चलते ये सफिशिएंट मजबूती नहीं प्रोवाइड कर पा रहा था, इसीलिए मोनोकॉट के प्लांट में ये मिलता ही नहीं है। ये क्वेश्चन तुम्हारे मेडिकल का टिपिकल क्वेश्चन है, बहुत बार आ चुका है। Below the epidermis in dicot plant collenchyma is present, but कहां एब्सेंट है, इसको हम लोग घेर दिए। जो बेटा घेर रहे हैं ना, ये सब क्वेश्चंस है, मेडिकल का टारगेटेड क्वेश्चन है। अगर कोलेनकाइमा से एग्जामिनर को कोई क्वेश्चन सेट करना होगा तो ये जो हम लोग घेर रहे हैं ना, इन्हीं में से क्वेश्चंस आएगा। फिर हम लोग देखते हैं किसमें एब्सेंट है, तो कहेंगे एब्सेंट इन मोनोकॉट प्लांट। किसमें एब्सेंट है ये? मोनोकॉट प्लांट में। क्यों है ये तुम समझ में आ गए, रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मोनोकॉट का प्लांट कौन है? राइस और व्हीट, बूढ़े इंसान की तरह बड़ा कमजोर सा प्लांट है। इसको सपोर्ट देने के लिए एक मोटे लाठी की जरूरत है, नहीं ना कि दुबले पतले फ्लेक्सिबल चीजों की। और ये फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है, हालांकि ये स्ट्रांग है लेकिन फ्लेक्सिबल भी है, इसलिए इससे ज्यादा स्ट्रांग टिश्यू की जरूरत है। फाइनली अब जरा सा ध्यान से देखो, ये थिकनिंग कहां पे दिखा रहे थे, तो हम लोग कहां पे दिखा रहे थे? अगेंस्ट the intercellular space. ये जो स्पेस था ना, उसी के अगेंस्ट में ये पूरा वॉल थिक हो गया था। तो थिकनिंग कहां पे थी? Thickening is against the inter, मतलब बीच में सेलुलर सेल के। तो दो दो सेल के बीच में जो स्पेस था, इस स्पेस को समाप्त, ऑब्लिटरेट कर दिया गया। हमने एक टर्म लिखा है ऑब्लिटरेट, यही वो टर्म है जो बॉटनिकल टर्म है जिसपे क्वेश्चन आ सकता है। Which portion is obliterated, term क्या आएगा? ऑब्लिटरेटेड। तुमको क्या आंसर करना? ऑब्लिटरेट का मतलब समझ में आ गया, खत्म हो जाना, समाप्त हो जाना। यहां पहले एक स्पेस था, पहले क्या था, देखो एक स्पेस बना दिए, अभी एक स्पेस है, लेकिन जब ये कॉर्नर्स ठीक होना शुरू किया तब ये स्पेस धीरे धीरे क्या हो गया, ऑब्लिटरेट हो गया। इसीलिए हम लोग कहते हैं कि It is obliterated, space is obliterated. क्यों? आंसर क्या देंगे? Because of the deposition of cellulose, because of the deposition of hemicellulose and because of the deposition of pectin. But what is never present? क्या आंसर देंगे? क्या चीज कभी नहीं मिलेगा? ये बता रहे हैं बार बार, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या नहीं मिलेगा? अगर ये सेट से क्वेश्चन आए तो यही क्वेश्चन आना चाहिए, क्या नहीं मिलेगा। तो क्या नहीं मिलेगा? हम लोग बोलेंगे lignin is never deposited. Lignin तो कभी नहीं मिलता है। किसमें? कोलेनकाइमा के केस में। फिर हम लोग आते हैं फंक्शन को अब लेके चलते हैं। तो जब हम लोग आप फंक्शन की बात करें तो पहला फंक्शन हम लोग क्या बोलेंगे? कॉर्नर्स are thickening. इसका मतलब ये कौन सा काम कर रहा होगा? मैकेनिकल सपोर्ट कर रहा है। नहीं, क्या कर रहा है ये? मैकेनिकल सपोर्ट कर रहा है। ये प्लांट को मजबूती प्रोवाइड कर रहा है। Resist bending of stem. अब जब हवा चल रही होती है तो ये बेंड कर रहा है और बहुत ज्यादा बेंड करने से इसको रोक रहा है, है ना। और इलास्टिसिटी के चलते ये टूट भी नहीं रहा है। बेंड करने के बाद फिर ये अपनी जगह पे चला आ रहा है। तो दूसरा, कोलेनकाइमा के प्रेजेंस के चलते ये बहुत ज्यादा बेंडिंग को रेसिस्ट कर रहा होता है और कभी कभी पेरेन्काइमा की तरह कोलेनकाइमा में भी क्लोरोफिल मिलना शुरू हो जाता है। और जब कभी ऐसा होता है हम लोग क्या कहेंगे? अब इसका काम बदल जाता है और काम क्या हो जाता है इसका? अब इसका काम फोटोसिंथेसिस हो जाता है। अब जरा पत्ते के बारे में सोचो। एक पत्ते के को हम लोग लीफ कहते हैं। लीफ में जो ग्रीन पोर्शन होता है उसको हम लोग लीफ लैमिना भी कहते हैं। अब पत्ते के बारे में सोचो कि हवा चलने के बावजूद भी ये इसका मार्जिन क्यों नहीं क्रैक कर रहा है, क्यों नहीं टूट रहा है? तो ये कोलेनकाइमेटस टिश्यू ही है जो पत्ते के मार्जिन में हवा चलने के बावजूद भी हवा के प्रेशर से मार्जिन में कोई कटिंग नहीं हो रही है। तो it protect the lamina of margin, है ना। पत्ते के मार्जिन को ये रोकता है कटने से। From cracking by wind action. जब कभी बहुत तेज आंधी तूफान भी आ रहा होता है फिर भी हम देखते हैं कि पत्ता इस आंधी तूफान के बाद भी इसका मार्जिन यूजुअली नहीं टूटता है, नहीं क्रैक करता है। तो ये क्यों ऐसा होता है ये तुमको समझ में आ गया। तो ये दूसरा टॉपिक हम लोग देखे कोलेनकाइमा। तो फिर से इसको हम लोग समाप्त कर रहे हैं। हम लोगों ने कोलेनकाइमा में क्या क्या पढ़ा? पहला पढ़ा पेरेनकाइमा की तरह कोलेनकाइमा भी लिविंग सेल्स है। दूसरा, इसके कॉर्नर्स पे थिकनिंग है जिसके चलते इसका नेचर सपोर्टिव और मैकेनिकल हो गया, लेकिन ये नेचर में इलास्टिक है, इसीलिए ये जब हवा चलती है तो स्टेम मूव कर पाता है, है ना, एक जगह से दूसरी जगह मूव करता है और फिर अपनी जगह पे चला आता है। इसका शेप ओवल या स्फेरिकल या पॉलीगोनल, जैसा हम लोग किसमें पढ़े थे? पेरेन्काइमा में पढ़े थे। लेकिन पेरेन्काइमा से एक मामले में ये डिफर कर गया। किस मामले में? पेरेन्काइमा में एक स्पेस दिख रहा था, इंटरसेलुलर स्पेस दिख रहा था, लेकिन अब ये स्पेस नहीं दिख रहा है क्योंकि कॉर्नर्स में थिकनिंग मिल रही है। और ये जो कॉर्नर्स की थिकनिंग है इस जगह पे सेलुलोज के अलावे हेमीसेलुलोज और प्रोटोपेक्टिन मटेरियल मिल रहा है, इसीलिए अब ये अनइवन थिकनेस का डायग्राम शो कर रहा होगा। यहाँ पे ज्यादा थिक है और यहाँ पे कम थिक है, मतलब अनइवन थिकनेस को ये शो कर रहा है। फाइनली हम लोग कहेंगे लेकिन किस चीज का डिपोजिशन नहीं हुआ, उस थिकनिंग के होने में सेलुलोज, हेमीसेलुलोज एंड प्रोटोपेक्टिन बना, लेकिन लिग्निन का डिपोजिशन कभी नहीं होगा। Below the epidermis in dicot plant, ये कहां मिल रहा था? डाइकॉट के प्लांट में, हम लोग कहते हैं हाइपोडर्मल सेल में, है ना। तो कोलेनकाइमा 2 या 3 या 4 लेयर का मिल सकता है, it may consist of 2 और 3 और 4 लेयर। फिर हम लोग आते हैं कहां पे ये एब्सेंट है, तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? फिर से रिकॉल करो और बताओ आंसर क्या होगा। आंसर is yes, बिल्कुल सही, मोनोकॉट स्टेम, है ना। क्यों मोनोकॉट प्लांट पे हम लोग बताए, monocot plant as a whole क्यों बताया बताओ? क्योंकि मोनोकॉट का प्लांट खुद ही बूढ़े आदमी की तरह दुबला पतला है, इसको ज्यादा सपोर्ट की जरूरत है, इसको अच्छी लाठी की जरूरत है, और इसके पास सिर्फ थोड़ा थोड़ा सपोर्ट देने के लायक टिश्यू है, मतलब इसमें सिर्फ कॉर्नर्स ठीक है, बहुत मजबूत ये ज्यादा नहीं है, इसीलिए ये इससे इसका मोनोकॉट के प्लांट का काम नहीं चलता। हम लोग कहेंगे मोनोकॉट के प्लांट में ये नहीं है। और कॉर्नर्स के थिक होने से कौन सा पोर्शन ऑब्लिटरेट हुआ, तो हम लोग ने कहा इंटरसेलुलर स्पेस is obliterated, जो कॉर्नर का स्पेस था वो खत्म हो गया। फाइनली ये कौन सा काम किया, तो आंसर क्या देंगे, ये मैकेनिकल सपोर्ट का काम किया। तो अगर क्वेश्चन इसमें दो तरह का बन सकता है, अगर आ गया मेन फंक्शन ऑफ कोलेनकाइमा तो आंसर हो जाएगा मैकेनिकल सपोर्ट। लेकिन फिर हम लोग क्या बताए, समटाइम्स it contain chlorophyll. अगर पूछा फंक्शन ऑफ कोलेनकाइमा तो एक ऑप्शन होगा जहां पे लिखा होगा mechanical support as well as synthesis of, हम लोग कहेंगे फूड। क्यों? क्योंकि ये कभी कभी क्लोरोफिल को भी कंटेन कर रहा होता है। और फाइनली ये लीफ के मार्जिन को भी बचाता है, सेव करता है। तो ये तुम्हारा एक टॉपिक खत्म हो गया, कोलेनकाइमा। ये दोनों ही पेरेन्काइमा और कोलेनकाइमा दोनों ही लिविंग था। अब जो हम लोग तीसरा पढ़ रहे हैं उसका नाम है स्क्लेरेन्काइमा, और अब ये डेड टिश्यू है। तो ये तीन हम लोग सिंपल पेरेन्काइमेटस टिश्यू में तीन टिश्यू हमको पढ़ना था। हमने पहले पढ़ा पेरेन्काइमा, फिर हमने डिस्कशन किया कोलेनकाइमा, और अब जो डिस्कशन करने जा रहे हैं वो है स्क्लेरेन्काइमा।